हेलो भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आपको जो है Honda city fourth generation का टॉप मॉडल यानी कि वी वेरिएंट, वो सिर्फ दो वेरिएंट के अंदर आती है, एस वी और वी, और सिर्फ मैनुअल वेरिएंट के अंदर आती है। उसको कंपेयर करने वाले हैं आज ciaz का ज़ेटा वेरिएंट। ciaz का तो भाई ये टॉप से एक नीचे वाला वेरिएंट है पेट्रोल मैनुअल के अंदर, और जो honda city है फोर्थ जनरेशन का टॉप मॉडल है। तो इनका प्राइस लगभग सेम मिलता है, लगभग ग्यारह लाख तीस हजार चालीस हजार ऐसे कुछ इनका प्राइस मिलता है आपको। तो बाहर से शुरू करते हैं सबसे पहले। हेडलैम्प वगैरह की बात करें तो यहाँ पे आपको जो है डीआरएल मिल जाता है दोनों गाड़ियों के अंदर। ciaz के अंदर आपको एलईडी हेडलैम्प्स मिल जाता है, प्रोजेक्टर मिलता है आपको उसके अंदर एक, जो कि वाइट लाइट थ्रो करता है। बाकी यहाँ पे आपको फॉग लैम्प भी उसके अंदर एलईडी मिल जाता है। honda city के अंदर आपको जो है दो बल्ब मिलते हैं रिफ्लेक्टर बेस्ड, हेलोजन मिलते हैं लो बीम और हाई बीम के लिए, और आपको फॉग लैम्प भी उसका हेलोजन मिलेगा, येलो लाइट थ्रो करता है वो भी। बाकी फ्रंट से तो यही चेंज है लगभग। बाकी साइड में आते हैं टायर साइज पे, तो honda city जो फोर्थ जनरेशन है उसके अंदर आपको मिलता है लगभग one seventy five sixty five R fifteen के आपको जो है डायमंड कट अलॉय व्हील मिलेंगे, पंद्रह इंच के मिलते हैं। वेयर एज ciaz के अंदर आपको मिलते हैं one eighty five sixty five R fifteen के, उसमें दोनों में लगभग आपको पंद्रह इंच के मिलते हैं। डायमंड कट आपको सिर्फ honda city के अंदर मिलते हैं, ciaz के अंदर आपको ऐसे सिल्वर से कलर के मिलेंगे। बाकी साइड में आते हैं ग्राउंड क्लियरेंस की तरफ, तो ciaz के अंदर आपको मिलती है लगभग वन सेवेंटी एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस, और honda city के अंदर मिलती है वन सिक्सटी फाइव एम एम की। ओ आर वी एम जो दोनों गाड़ियों के अंदर इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल मिल जाते हैं। सनरूफ किसी के अंदर भी नहीं आता भाई। शार्क फिन एंटीना आपको जो है honda city के अंदर मिलता है, ciaz के अंदर आपको जो है ग्लास एंटीना मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आपको जो है दोनों गाड़ियों के अंदर रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाएंगे, क्योंकि दोनों के अंदर आपको जो है कीलेस एंट्री मिलती है। बाकी पीछे आते हैं, पीछे दोनों गाड़ियों के अंदर आपको ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं, डिस्क ब्रेक नहीं मिलती। बाकी और पीछे आए रियर प्रोफाइल की तरफ, तो आपको जो एलईडी टेल लैम्प सिर्फ ciaz के अंदर मिलते हैं, वो भी फुल एलईडी नहीं मिलते आपको, बस वो स्ट्रिप्स ही जलती हैं लाइट की। बाकी आपको जो है honda city के अंदर बिल्कुल बल्ब मिलते हैं, दो बल्ब मिलते हैं आपको। बाकी यहाँ पर नीचे आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं, चार पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं, कैमरा भी मिल जाता है आपको। यहाँ पे बूट स्पेस की और बात करते हैं, बूट स्पेस लगभग दोनों गाड़ियों के अंदर आपको जो है पाँच सौ दस लीटर का मिल जाएगा। स्पेयर व्हील की बात करें तो दोनों गाड़ियों के अंदर लगभग आपको सेम साइज का स्पेयर व्हील मिल जाएगा, जैसे बाकी चार टायर हैं। बाकी आपको उसके अंदर अलॉय व्हील वगैरह नहीं मिलता। बाकी पीछे चले तो यहाँ पे आपको जो honda city के अंदर फोर्टी लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है, और ciaz के अंदर आपको फोर्टी थ्री लीटर्स की मिलती है। बाकी अंदर चलते हैं, पीछे आपको ट्विटर वगैरह मिल जाएगा, स्पीकर मिल जाएगा, पावर विंडो के कंट्रोल्स वगैरह मिल जाएंगे आपको। पीछे आते हैं तो भाई ciaz के अंदर क्या है, जो रीडिंग लैंप है ना, ये यहाँ की बजाय यहाँ हो जाता है, दोनों तरफ होता है, यहाँ पे और यहाँ पे। तो मतलब अगर आपको कुछ पढ़ना हो रख के या फिर कुछ भी, वो ज़्यादा अच्छा रहता है as compare to that. Honda City के अंदर तो भाई यही आता है फोर्थ जनरेशन के अंदर भी।
बाकी उसके अंदर आपको जो है दो हेडरेस्ट मिलते हैं एडजस्टेबल। ciaz के अंदर बता रहा हूँ, दो हेडरेस्ट है adjustable. Honda city fourth generation के अंदर आपको दो हेडरेस्ट मिलेंगे छोटे छोटे इतने इतने साइज़ के लगभग दोनों तरफ़। और बीच में कोई भी हेडरेस्ट नहीं मिलता दोनों गाड़ियों के अंदर। honda city के अंदर आपको जो एडजस्टेबल नहीं मिलते, फिक्स्ड मिलते हैं। आर्म रेस्ट आपको दोनों गाड़ियों के अंदर मिल जाएगा पीछे। बाकी यहाँ पे एसी वेंट्स आपको दोनों गाड़ियों के अंदर मिल जाएँगे। honda city के अंदर आपको जो है दो पावर के जो है ये आउटलेट्स वगैरह मिल जाएँगे, लेकिन ciaz के अंदर सिर्फ़ एक ही मिलता है। बाकी उसके अंदर आपको फ़ोन रखने की जगह मिल जाती है और honda city के अंदर आपको फ़ोन वगैरह रखने की जगह नहीं मिलती। बाकी पीछे से ज़्यादा कोई चेंजेस है भी नहीं। बाकी बाहर से जो और चेंजेस वगैरह हैं वो है भाई यहाँ पे। honda city fourth generation के अंदर आपको जो है क्रोम डोर हैंडल्स मिलते हैं। ciaz के अंदर आपको बॉडी कलर मिलते हैं। ये अच्छी बात लगी एक तो बाहर से मतलब थोड़ा सा लुक जो है अट्रैक्टिव कर देते हैं अगर ये क्रोम के मिल जाए तो। बाकी आपको जो है ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स मिल जाते हैं आपको ciaz के अंदर। honda city के अंदर ना ही आपको रेन सेंसिंग वाइपर मिलते हैं, ना ही आपको ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स मिलते हैं, लेकिन आपको जो है ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स वगैरह मिल जाते हैं।
ciaz के अंदर
ड्राइवर डोर की बात करें तो ऐसे कुछ आपको ड्राइवर डोर देखने को मिल जाएगा। बेज सा ट्रीटमेंट उसके अंदर भी मिलता है आपको। आपको यहाँ पे ओ आर वी एम के कंट्रोल्स मिल जाएँगे। यहाँ की बजाय बस यहाँ हो जाएँगे वो थोड़े से, जो honda city fourth generation के अंदर है। बाकी आपको लगभग सेम ही मिलेगा अंदर। आपको चार ट्विटर मिल जाएँगे, चार स्पीकर मिलेंगे। इसके जो honda city के ट्विटर है फोर्थ जनरेशन के, वो यहाँ आ जाएँगे। दो पीछे हो जाएँगे, दो आगे हो जाएँगे। बाकी स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो आपको लेदर रैप नहीं मिलता किसी भी गाड़ी के अंदर, ना ही ciaz के अंदर मिलता है, ना ही honda city के अंदर। लेकिन आपको दोनों गाड़ियों के अंदर सिर्फ़ टिल्ट मिलेगा, टेलीस्कोपिक आपको स्टीयरिंग व्हील नहीं मिलेगा। बाकी क्रूज कंट्रोल आपको दोनों गाड़ियों के अंदर मिल जाएगा, टेलीफोनी वगैरह के कंट्रोल्स वगैरह मिल जाएँगे आपको। यहाँ पे आपको वाइपर वगैरह के कंट्रोल मिल जाएँगे। एमआईडी जो है फोर्थ जनरेशन की भाई फार फार बेटर है इससे फिफ्थ जनरेशन से तो। लेकिन अभी बात करें ciaz और honda city fourth generation की, तो फोर्थ जनरेशन के अंदर जो एमआईडी आती है ना वो भी बहुत अच्छी लगती है देखने में, तो बहुत अच्छे, इतने फीचर्स वगैरह तो नहीं मिलते आपको कहीं ना कहीं ciaz जितने, क्योंकि आपको जो ciaz के अंदर माइल्ड हाइब्रिड या स्मार्ट हाइब्रिड कह लो वो मिलते हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं मिलता उसके अंदर।
यहाँ से जब बैटरी।
बैटरी चार्ज होती दिखती है और मतलब पावर जाती है व्हील्स तक, वो भी सारी चीज मिल जाती है। लेकिन देखने में बहुत अच्छी लगती है दोनों गाड़ियों की एमआईडी, लेकिन फीचर्स वगैरह ज्यादा आपको जो है ciaz के अंदर मिल जाते हैं देखने को। बाकी यहाँ पे बात करें तो ऑटोमेटिक एसी आपको दोनों गाड़ियों के अंदर मिल जाएगा। उसके अंदर आपको जो है टच स्क्रीन मिल जाएगा honda city fourth generation के अंदर। आपको जो ciaz है वहाँ पे डायल से मिल जाएँगे ऐसे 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 ही। बाकी यहाँ पे बात करें तो आपको सेवन इंचेस की टच स्क्रीन दोनों गाड़ियों के अंदर मिल जाएगी। एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले दोनों के अंदर मिल जाएगा। कहीं भी आपको ऐसे नहीं लगेगा कि भाई ये गाड़ी के अंदर ये चीज़ नहीं है, ये चीज़ नहीं है, लगभग आपको सेम सी चीज़ मिलती है। यहाँ पे बात करें तो आपको मिरर वगैरह नहीं मिलेगा फोर्थ जनरेशन के अंदर। यहाँ पे आपको लाइट्स मिल जाएँगी। इसके अंदर आपको कोई भी सन ग्लास होल्डर वगैरह नहीं मिलता फोर्थ जनरेशन के अंदर, लेकिन ciaz के अंदर आपको सन ग्लास होल्डर भी मिल जाता है।
यहाँ पे आपको जो है फोर्थ जनरेशन के अंदर भी मिरर मिल जाती है, लेकिन लाइट वगैरह नहीं मिलती। ciaz के अंदर आपको यहाँ पे एक लाइट भी मिल जाती है। honda city के अंदर आपको जो है दो यूएसबी पोर्ट्स वगैरह मिल जाएँगे और एक आपको जो पावर आउटलेट का पोर्ट मिल जाएगा ये नॉर्मल चार्जर। यहाँ पे आपको जो है दो कप होल्डर वगैरह मिल जाएँगे, उसके अंदर भी फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स मिलेगा दोनों गाड़ियों के अंदर। बाकी रिवर्स कैमरा तो लगभग ऐसा ही मिलता है आपको। ciaz के अंदर आपको बस एक ही जो है व्यू वगैरह देखने को मिलेगा, इसके अंदर आपको तीन व्यू मिलेंगे। ये फोर्थ जनरेशन के अंदर भी मिलते हैं आपको तीनों के तीनों व्यूज, जो कि पार्किंग में यार बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको कुछ नीचे देखना हो, कुछ पत्थर वगैरह पड़ा हो तो यहाँ से साफ साफ दिख जाता है। बाकी आपको जो है आर्म रेस्ट दोनों गाड़ियों के अंदर मिल जाएगा, हैंड ब्रेक मिल जाएगी अच्छी सी देखने में आपको।
बाकी ग्लव बॉक्स
आपको दोनों गाड़ियों के अंदर डिसेंट साइज मिल जाएगा, ठीक ठाक आपका सामान वगैरह आ जाएगा। की वगैरह की बात करें तो आपको जो है honda city fourth generation के अंदर ऐसी कुछ की देखने को मिलती है।
कुछ की मिलती है।
honda city fourth generation के अंदर लॉक अनलॉक करने का बटन मिल जाता है, बूट खोलने का बटन मिल जाता है। ciaz के अंदर भी लगभग आपको सेम ही फीचर मिलते हैं, लेकिन उसका थोड़ा सा डिजाइन चेंज कर रखा है। बाकी सेफ्टी वगैरह की बात करें तो आपको बेसिक से सेफ्टी फीचर दोनों गाड़ियों के अंदर मिल जाते हैं। A B S plus E B D, दो एयरबैग और सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं लगभग। लेकिन बिल्ड क्वालिटी आपको पता ही है मारुति की इतनी अच्छी कहीं ना कहीं नहीं मिलती आपको as compare to Honda. Honda City का क्रैश टेस्ट हो चुका है फोर्थ जनरेशन का, उसने करें भाई चार स्कोर जो है स्कोर। बाकी बात करते हैं मेन है इंजन ऑप्शन की। इंजन ऑप्शन तो आपको दोनों गाड़ियों के अंदर पेट्रोल ही मिलता है और मैनुअल के अंदर, डीजल वगैरह किसी भी गाड़ी के अंदर नहीं आता जो आज कंपेयर कर रहे हैं। बाकी बात करें पावर आउटपुट की तो आपको जो है honda city के अंदर आई टेक इंजन मिल जाता है 1.5 लीटर का, जो कि प्रोड्यूस करता है लगभग 119 bhp की पावर और 145 न्यूटन मीटर का टॉर्क। और ciaz के अंदर मिलता है आपको 1.5 लीटर का इंजन, जो कि प्रोड्यूस करता है लगभग 105 bhp की पावर और 138 न्यूटन मीटर का टॉर्क। तो कहीं ना कहीं भाई honda city एक्सेल करती है। इसके अंदर इंजन ऑप्शन आपको पता ही है आई टेक किस चीज़ के लिए नोन है, अपनी परफॉर्मेंस के लिए, रिलायबिलिटी के लिए और अपनी माइलेज वगैरह के लिए। तो आपको पता ही आई टेक तो कहाँ स्टैंड करता है मारुति के इंजन के आगे। बाकी मारुति का इंजन भी अच्छा है, मैं ये नहीं कह रहा उसका इंजन बुरा है या कुछ और, लेकिन होंडा का थोड़ा सा और ज्यादा अच्छा मिलता है आपको एज कंपेयर टू ciaz।
भाई
लगभग यही कुछ आपको जो है फीचर्स के डिफरेंसेस वगैरह मिल जाते हैं। ये जो है आपको लगभग सेम प्राइस की गाड़ी मिलती है, लगभग आपको जो है ग्यारह लाख चालीस हजार तक की दोनों पड़ जाएँगी। ऑन रोड की बात कर रहा हूँ। बाकी इसके अंदर आपको ciaz के अंदर थोड़े से मॉडर्न फीचर्स वगैरह मिल जाएँगे, क्योंकि भाई गाड़ी थोड़ी सी लेट लॉन्च हुई थी as compare to fourth generation Honda City. भाई वो बहुत पहले से चलती आ रही है, लगभग 2017 में उसका फेसलिफ्ट आया था, उसके बाद वो लगभग अभी तक चलती ही आ रही है गाड़ी। उसको कोई भी जो है अपडेट वगैरह नहीं दिया, उसकी नई जनरेशन ही निकाल दी फिफ्थ जनरेशन, लेकिन उसको कोई भी अभी अपडेट नहीं किया और होंडा वो भी साथ के साथ बेच रहा है। और अगर लगभग ग्यारह साढ़े ग्यारह लाख तक का और उसको ciaz और honda city में कंफ्यूजन है फोर्थ जनरेशन, तो भाई यही डिफरेंसेस मिलते हैं लगभग आपको। उसके अंदर आपको थोड़े से मॉडर्न फीचर्स मिल जाते हैं, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स वगैरह और सारी चीजें। बाकी की बात करें तो honda city थोड़ी सी ज्यादा कंफर्टेबल है as compare to Maruti Ciaz.
कंफर्ट आपको
चाहे आप सस्पेंशन की बात कर लो, चाहे सीट्स वगैरह की बात कर लो, honda city थोड़ी सी आपको आगे मिलती है as compare to Ciaz in comfort and all features.
थोड़े से मॉडर्न फीचर्स आपको जो Ciaz के अंदर एक्स्ट्रा मिलते हैं, इतने ज़्यादा कोई फीचर्स आपको डिफरेंस वगैरह दोनों के अंदर देखने को नहीं मिलता। तो चलो भाइयों, इस वीडियो में इतना है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।